उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्र योगी अधित्तिनाथ रवीवार को उत्रा खंड के रिशिकेश एम पहुचे यहां उन्होंने सबसे पहले अपने माज से मिलकर उनका हाल जाना और डॉक्टरों से उनके स्वास्त की पूरी जानकारे ली इसके बाद उन्होंने रोधिप्रया घाथसे में घायल हुई लोगों से भी मुलकात के और उनके स्वास्त के बारे में भी पूछा आपको बता दें, CM योगी अधित्यनाद के आने का प्रोग्रम काफी गुप्त रखा गया था, अचानक उत्तरपदेश के मुख्य मंत्र योगी अधित्यनाद आज रिशिकेश एम पहुचे, और यहां उन्होंने अपने मता के स्वास्त लाप को लेकर डॉक्टर से भी बात क चानकारी के लिए आपको बता दें कि 15 मैं से योगी अधित्यनाद की मा एम्स में भरती है और उनके साथ उनकी बड़ी बहन भी एम्स में मौजूद है बता दे एम्स का डॉक्टर एक एक लगतार सावित्री देवी के स्वास का परिक्षण कर रहा है वही मुख्यश मंतरे पुषकर सिंग धामी ने भी कर विशेश रूप से एम्स के डॉक्टर से मुलकात कर सीम योगी अधित्यनाद की मा सावित्री देवी के स्वास्त की जानकारी लीगी आर उत्तर प्रदेश के मुख्य मंदर योगय अतिनाद भी एम्स बहुचे बताद उत्तर प्रदेश के मुख्य मंदर योगय अतिनाद का प्रिते गाउं विशिकेश एम्स है चापचास किलो मीटर दूर है योग्यारित्तिनाद के माता सावित्प्री देवी का हिलाज एमस में काफी लंबे समय से चल रहा है आपको बता दे रविवार को उत्रखन का रूत्रप्याग में त्रीत्यात्रियों को लेकर जारी एक बस दुर घटना हो गई थी इस हाथसे में अब तक 15 लोगों के मारे जाने और कई लोगों के घायल होने की ख़बर है इस हाथसे पर सीम यूगे तिनाद ने शुका कुल परिजनों के प्रति अपनी संवेदनाय व्यक्त की है वहीं मुख्य मंत्री कार्याले और राहत आयुक्त कार्याले को रुद्रप्र्याक प्रशासिन से संपर घालुग की समुचित उपचार और आवशक सुरुक्षा सुनिश्चित कराने के निर्देश भी दिये हैं ऐसे में आपको अमारा वीडियो कैसा लगा हमें आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए देश तुल्या की तमाम और ये प्रूत रखन की हचोटी बड़ी खबरों के लिए नियूज से चनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले